हेलो गुड मॉनिंग तो सुभा की बज़ रहे हैं साथ और मैं उड़ गया हूँ इनफेक्ट मैं साड़े छे बज़े ही उड़ गया था बट थोड़ा फ्रेशने में साथ बज़ गया तो आज की दिन की सुरुवात होती है NCRT में या के साथ तो आज की सुरुवात मैं बेसिकली एनिमल टीशू से करने जा रहा हूँ क्योंकि 13 को मेरा टेस्ट है जिसमें जुलोजी में एनिमल टीशू, बाटनी में सेल वाला चेप्टर, फिजिक्स में कानेमेटिक्स एंड केमेस्टी में पिरोटिक टेपल आ रहा है तो यार एनिमल टीशू मेरा अल्मोस्ट तैयार था, ज्यादा कुछ पढ़ना नहीं था इसमें Confidence अची चीज है लेकिन आप Over Confidence से बचना, यह आपको आगे नहीं ले जाएगा, यह आपको नीचे ही गिराएगा तो काफी लोगों के काफी सवाल थे, जिसमें एक मेजर सवाल था लोगों का, कि वह या, NCRT को कैसे पढ़ें, NCRT में एक्स्ट्रा पॉइंट्स जो लिखे जाते हैं, वो कैसे लिखें तो अपने काडिंग जो एक्चोल में मैं करता हूँ, उसके हिसाब से मैं आपको बताता हूँ, कि जब भी आप NCRT पढ़ो, तो अपने पास एक पतली सिकाफी जरूर रखना, और उसमें दो तरह के पॉइंट्स लिखना, एक तो जो आपको याद नहीं हो रहा है, और दू आइस यह है आज का मेरा लंच छोला पूरी एंड पुलाओ, पुलाओ तो मैंने बनाया है, लेकिन छोला इसने बनाया है, हेलो बोलो, हेलो, यह है आप देख सकते हैं पूरा, आज यही बोला था कि भी आज बनना चे छोला पूरी, तो हम बोले चलो यार बना देते हैं, त I am going to start chemistry Chemistry में periodic ही आएगा टेस्ट में तो चलिए इसको भी एक बार अच्छे से कर लेते हैं आलदो मैं ये चेप्टर अभी कुछ दिनों पहले ही PW पर महीश सर्शिकिया था तो टीचर तो बहुत अच्छे हैं बहुत अच्छा पढ़ाते हैं लेकिन बहुत खडूश टाइप के हैं ये उनों बाद बाद पे उनको गुस्सा आजाता है क्या गम है यार जिन्दिगी में कूल होकर पढ़ाना चाहिए बट कोई नहीं एक टीचर अगर कंटेंट अच्छा दे तो उसकी हर चीज एड़जस्ट हो जाती है क्योंकि जस तो मुस्टिली लोग कंटेंट से ही करते हैं न क्या पता पढ़ाने का कोई तरीका ही न हो और स्क्रीन पर आकर डांस करो गाना गाओ लोगों को हूशन दिखाओ अपना तो ऐसे थोड़ी नहीं इप्रेस हो जाएंगे लोग आज कल की कुछ में तो इसी भ्रम में है कि हम बहुत फ्यमस हो जाएंगे बहुत लोग पसंद करेंगे हमें समझ नहीं आता हो क्लास लेने आती हैं या फिर आर्केष्टा चलाने आती हैं ओ पढ़ाने क्या आती हैं ओ तो और फ्रस्टेट करके चली जाती हैं बच्चो को जरा भी नहीं सोचती हैं दुनिया समाज क्या सोचेगा खैर छोड़ो यार हम भी कहां से कहां चले आए तो कमेश्टी के नोट्स मैं आल्मोस्ट रिवाइस कर लिया हूँ अब इसके बाद मुझे जाना है लाइबरेरी सो गाइस मैं नहाद होके रेडी हो गया हूँ और अभी मुझे जाना है लाइबरेरी क्योंकि दो बज़े से मेरी लाइबरेरी है और अल्मोस्ट टाइम हो भी गया है और अभी मैं Geology and chemistry कर लिया हूँ In fact, chemistry में मुझे अभी periodic के question solve करने है क्योंकि मैंने सिर्फ notes को ही पढ़ाया भी बढ़ हाँ, अभी physics and botany में सेल वाला chapter पुरा complete revise करना है तो चलिए हुआ पर चलते हैं, फिर आप से मिलते हैं So guys, मैं library के लिए room से निकल दिया हूँ और जा रहा हूँ library, तो चलिए फिर आप से मिलेंगे तो यार library आने के बाद मुझे पता चला कि मैं अपना chemistry का PY को भूल गया हूँ तो मैं दूसरे से लिया, कोचिंग की एक लड़की है library में तो मैं उसी से लिया, वो एक्चोली अपने लिये लाई थी पढ़ने को लेकिन मैं मागा तो दे दी, बट मैं जल्दी सबढ़कर उसको दे दूँगा क्योंकि उसको भी टेस्ट देना है, तो उसको भी पढ़ना होगा तो मैं notes तो आरेड़ी पढ़ लिया हूँ, केवल question solve करने है तो देखते हैं question, यह basically आकास का module है जिसमें question दिये गए है topic wise, I think अब पता नहीं यार, देखते हैं, मैंने खुद कभी आकास का कोई book नहीं solve किया आज पहली बार देखने जा रहा हूँ हाँ, दीख तो रहा है question, है दिया गया है तो चलिए start करते हैं periodic मैं last year अच्छे से किया नहीं था बस यह करटाल देता था कि आसान chapter है करलूंगा बाद में लेकिन last time पे इतना pressure हो गया, क्यार हो नहीं पाया literally यार, exam की time इतना ज़्यादा pressure मैं फील कर रहा था कि मैं बिल्कुल एकदम उलज गया था, क्या पढ़ूं, क्या ना पढ़ूं, पढ़तो रहा था मैं बहुत लेकिन इतना tension था, कि अभी ये छूटा है, अभी ये नहीं हुआ इस चक्कर में जो चीज मैं current में पढ़ता था, वो भी एक तरफ से निकल जाता था भगवान ऐसा दिन देखने को ना दे किसी को प्रेसर में नहीं हो पाता है यार, जब तक माइंड पुरी तरह से stable ना हो तब तक कोई भी चीज अंदर गरहर नहीं हो पाती है तो इसलिए मैं आप से कह रहा हूं, कि यार अभी से मन लगा कर पढ़ो मैं नहीं चाहता, जो हाल मेरा हुआ, वह आपका भी हो मेरा दोस्त बोला कि चलो ब्रेड खालो? मैं बोला क्यो नहीं, चलो तो लाइबरेरी की वगल में ही एक दुकान है, तो हम लोग वहां पर आए हैं ब्रेड खाने मेरा ब्रेड मेरे हाथ में आ गया है देख सकते हैं तो केमिस्टी करने के बाद अम मैं करने जा रहा हूँ फिजिक्स फिजिक्स में काइनमेटिक्स का वंडी वाला पार्ट देंगे सर्टेस्ट में तो मैंने एमर सरसे पढ़ा था इसके नोर्स भी बनाये थे तो चलिए इसको भी त्यार कर लेते हैं यार मेरा फिजिक्स में टाइम बहुत ज़ादा कंजीम हो जाता है इस तमें ये समझ लोगी 50% टाइम मेरा फिजिक्स में ही चला जाता है वज़य है कि मैं हमेशा फिजिक्स से डरता था लास्ट यर भी मैं अच्छे से फिजिक्स नहीं पढ़ा था बट अब रिलाइज हुआ कि सिलेक्षन बीना फिजिक्स का नहीं होने वाला है और कोई आफ़सन नहीं है या तो फिजिक्स को पढ़ो या फिर नीट की त्यारी छोड़ दो तो इस बार सुरू से ही मैंने अपना माइटसेट बना लिया कि अब तो फिजिक्स नहीं छोड़ना है पढ़ेंगे और मन से पढ़ेंगे मैंने तो फिजिक्स को ये भी बोला कि डियर फिजिक्स आज मैं कमजोर हूँ तो बेसक तु मुझे सताएगा घर की जी मेदारिया उठाने वाला लड़का अगर कलम उठा ले तो फिर तु कहां जाएगा कौन हूँ मैं इस बात का खबर नहीं है ना तुझे पर देख एक दिन तु मुझे दूर दूर बहुत दूर हो जाएगा सीसा है ना तु तो चल मैं भी पत्थर सीसा है ना तु तो चल मैं भी पत्थर टकराया जो कभी तो चूर चूर हो जाएगा आज मैं कमजूर हूँ तो बेसक तु मुझे सताएगा घर की जी मेदारिया उठाने वाला लड़का अगर कलम उठा ले तो फिर तु कहां जाएगा बस ऐसे ही ख्याल कभी कभी आ जाते हैं फिजिक्स के लिए फिजिक्स अपने आपको सब कुछ समझता है ना तो अभी उसे मेरे होसले का अंदाजा नहीं है माना की फिल्म में विलेन का भी रोल होता है बट ओनली इंदाफ सेंसा फिरो ओके तो गाइस फिजिक्स भी हो गया है अब लास्ट पोर्षन बचा है आज के सेशन का तो चलिए इसे भी मंजिल तक पहुचाते हैं बाटनी में सेल वाला चेप्टर आये गा टेस्ट में तो एव वाला भी चेप्टर लगभग तयार है बाट एक या दो क्वेशन गलत हो जाते हैं तो 100% तो नहीं कह सकते बाट एक या दो बार और पढ़ेंगे तो तयार हो जाएगा क्वेशन सेली मिश्टेक के वज़े से ज़्यादातर हो जाते हैं बाट अब गलत नहीं होने देंगे यार तो आप लोग भी कांटीनी पढ़ाई करते रहें और इस समय का भरपूर फैदा उठाईए यह मत सोचिए कि एकजाम अभी बहुत दूर है यही सही टाइम है एक अच्छा मौका है अपना लेवल उठाने का इसी में अपना लेवल आप उठा सकते हो यह मैटर नहीं करता कि आपका लेवल क्या है मैटर यह करता है कि आप अपने उपर मेहनत करते हो या नहीं गाई जा रहा है लाइब्रेरी से अब रूम पर अपने अभी गए थे हम लोग संकट मोशन दर्शन करने वो दर्शन करके आ गए हैं अब रूम पर अभी फिलाल जा रहे हैं साड़ याड बज रहा है अभी खाना भी बनाना है हम लोगों को तो चलिए फिर रूम पर मिलते हैं आपसे जानम देख लो मिट गई दूरियां मैं यहां हूँ यहां हूँ यहां कैसी सरहदे किसी मजबुरियां मैं यहां हूँ यहां हूँ यहां हूँ